हेलो फ्रेंज मैं हुराद चोहन और आप देख रहे हैं टेक्निकल पोयो चैनल दोस्तो आई होप कि आप सब ठीक होंगे और आज का जो वीडियो है ना वो काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है तो इस वीडियो को लाज तक देखना दोस्तो आज की वीडियो में आपको बताने मोबाइल में आप 4G network speed से आप उसे इंटरनेट को यूज करना चाहते हैं तो आप वहाँ पर नहीं कर पाते हैं क्योंकि वहाँ पर क्या होता है कि जब आप Auto Connect पर रखेंगे तो आपको हमेशा 4G से सीधा 3G में network connect होने के बाद आप प्रोपर आप 4G की speed को आप यूज नहीं कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को start करते हैं और मापको पताने वाला हूं कि कैसे आपको इससे setup करना है और अप दोस्तों इस setting को करने के लिए आपको सबसे पहले तो आपको अपने mobile का जो dial pad है उसे open करना है और उसके बाद आपको यहां पर एक code को आपको टाइप करना है श्तार है इस पार और देखर और तो इसके बाद आपके सामने कुछ सब्सक्राइब का इंटरफेस आएगा तो आपको उपर एक option मिले Ah पॉन इन्फोमेशन का आपको इस पर क्लिक करना है तो आपको इस स्क्रोल करके नीचे आना हैioniB driver दखा है LTE Slash GSM OTO PRL और स्सक्राइब को यहां पर एक जो है औप्षन मिलेगा LTE only तो आपको इस पर क्लिक करना है तो दोस्तों जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद सिर्फ आप फोर जी नेटर को ही यूज कर सकते हैं यानि कि आप सिर्फ 4G इंटरनेट को ही यूज कर सकते हैं लेकिन दोस्तों अगर आप सिर्फ LTE पर करेंगे तो इसके बाद आपको कोई आई आएगा तो आप इसमें सिर्फ इंटरनेट को ही यूज कर सकते हैं यानि कि इसके गाद आपना तो कॉल कर सकते है और ना ही आपको कॉल आ सकता है तो दोस्तों अगर आप जो है करना क्या है आपको जो है सबसे उपर जो आपको मिल रहा है एल टी जी एसम ऑड़ो तो आपको इस पर प्लिक करना है तो इसके बाद दोस्तों आप अपने मोवाइल में जो है हैं तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए आप आप आप